दर्सेकों आपका Health Nature Health में स्वागत है आज मैं आपको आउले के फायदे बताऊंगा आउला विटामिन C का बंडार है और सूखा आउला ताजे आउले से भी अधिक गुनकारी होता है क्योंकि सूखे आउले में विटामिन C, अमल, स्टार्च, प्रोटीन, तैनिन और शकर ताजे आउले की अपेक्षा अधिक होता है अचार चट्नी मुरब्वे या दवाईयों में मिलाकर तिफला के रूप में भी इसका इस्तमाल किया जाता है जो आतों और पेट को मिर्मारियों से बचाता है मस्तिष को शक्ती देने के लिए यह बहुत ही उप्योगी होच दिए हरर बेहर और आवला इन तीनों को मिलाकर तिफला बनता है सूखे आवले को पीस कर इसके चून को तेल में मिलाकर शरी में लगाना चाहिए इससे खुजली मिठती है और भूग बढ़ती है सूखे आवले, चित्रक की जड़, हरर, पीपल और सेंधन अमक समान मातरा में लेकर चून बना लें इसके सेवन से सभी प्रकार के ज्वर शान्त हो जाते हैं सूखे आवले के चून को गाय के दूद में सेवन करने से स्वर मदूर तथा तीवर होता है सूखे आवले को कूट पीच कर चून बना लिया जाता है कुछ समय तक मूली के साथ इस चून को खाते रहने से मूत्र पत्त्री दस्ट हो जाती है पीलिया रोग में आवले का चून चाज के साथ सेवन करते हैं सूखे आवले के टुकड़े रात ने भिगो देते हैं सभेरे उसके पानी से बाल दो लेते हैं इसके प्रयोग से बालों का गिरना पकना बंध हो जाता है और बाल घने तता काले हो जाते हैं तो यह आज आपने ज़रूर नोट किया होगा जो मेरे वीडियो में आपको बताया गया है हैथ नेचर में आपने लेको जापे लेको जापने लेको जापने बालों का बालों कि अपक लेगोगा जाते हैं प्रयों कर दो लेकर दो किते हैं